हेलो दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है arrange in ascending order. Ascending order क्या होता है हमारा? स्मॉलर टू ग्रेटर, मीन जैसे हमारा एल के जी, फिर हम यू के जी में जाते हैं, फिर फर्स्ट, फिर सेकंड में क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही क्लासेस, तो ये क्या हो गई, असेंडिंग हो गई, मतलब ऊपर की ओर बढ़ना। ओके, लेकिन ये हमारा फ्रैक्शन में, ये हमारा किसमें है, फ्रैक्शन में। फोर अपॉन नाइन है, टू अपॉन नाइन है, वन अपॉन नाइन है, सिक्स अपॉन नाइन है और फाइव अपॉन नाइन। तो आप देखेंगे कि हमारे डिनोमिनेटर क्या, ऊपर वाला क्या होता है, न्यूमरेटर होता है, नीचे वाला क्या होता है, डिनोमिनेटर। तो डिनोमिनेटर हमारा सेम है, ये देख रहे हैं आपको सारे डिनोमिनेटर, मतलब डिनोमिनेटर क्या होता है, नीचे वाले को बोलते हैं हम, सारे क्या नाइन है। जब हमारा डिनोमिनेटर सेम हो तो हमें न्यूमरेटर देखना होगा कि सबसे छोटा क्या है। जब हमारा डिनोमिनेटर क्या हो, सेम हो, जैसे यहाँ पे सेम है, ठीक है, सारे डिनोमिनेटर सेम है, तो हमें सिर्फ न्यूमरेटर देखना है कौन सा वाला सबसे छोटा है। तो सबसे छोटा वन है, तो वन अपॉन नाइन सबसे छोटा नंबर है। फिर हमारा टू है तो टू अपॉन नाइन सबसे छोटा है। फिर हमारा कितना है, फोर है, तो फोर अपॉन नाइन क्या है, उससे बड़ा है। फिर फाइव अपॉन नाइन आएगा और फिर सिक्स अपॉन नाइन इसमें सबसे बड़ा नंबर है। वो इस केस में होगा जब हमारा डिनोमिनेटर क्या होगा, सेम होगा। ओके, तो हमारा क्या होगा, one upon nine, two upon nine, four upon nine, five upon nine और सिक्स अपॉन नाइन, ये हमारा क्या हो जाएगा, सेम। तो ये हमारा क्या हो गया, असेंडिंग ऑर्डर में सबसे छोटा वन, फिर टू, फिर फोर, फिर नाइन, फिर सिक्स। ओके, ऐसे यहाँ भी डिनोमिनेटर सेम है, इलेवन है सारा, ठीक है, सिक्स अपॉन इलेवन है, टेन अपॉन इलेवन है, टू अपॉन इलेवन है, एट अपॉन इलेवन है और थर्टीन अपॉन इलेवन है। तो इट मीन हमने छोटा, सबसे छोटा क्या टू है, तो टू अपॉन क्या आ जाएगा, सबसे छोटा इलेवन। फिर हमारा क्या है, टू के बाद थ्री है तो थ्री अपॉन इलेवन हो जाएगा। फिर हमारा थ्री के बाद क्या है, सिक्स है, तो सिक्स अपॉन इलेवन हो जाएगा। ओके, फिर एट है तो एट अपॉन इलेवन, उसके बाद हमारा सबसे बड़ा नंबर टेन अपॉन इलेवन हो जाएगा। ठीक है, ये उस केस में होता है जब हमारे डिनोमिनेटर सेम हो। ओके, ऐसी nine upon thirteen, two upon thirteen, eleven upon thirteen, five upon thirteen और फोर अपॉन थर्टीन। तो डिनोमिनेटर यहाँ भी क्या हमारे सेम है। जब हमारे डिनोमिनेटर सेम है तो हमें न्यूमरेटर देखना सबसे छोटा क्या है, तो सबसे छोटा न्यूमरेटर हमारा टू अपॉन थर्टीन है। फिर हम देखेंगे फोर अपॉन थर्टीन है, फिर हम देखेंगे फाइव अपॉन थर्टीन है, उसके बाद हमारा कितना है नाइन अपॉन थर्टीन और सबसे बड़ा number eleven upon thirteen. Okay, यहाँ देखो two upon seven, four upon seven, three upon seven, one upon seven, five upon seven, इसमें सबसे छोटा वन अपॉन सेवन, फिर टू अपॉन सेवन, फिर थ्री अपॉन सेवन, फिर फोर अपॉन सेवन और सबसे बड़ा नंबर फाइव अपॉन सेवन। तो इस ढंग से हमको, हम फ्रैक्शन को किसमें कर सकते हैं, असेंडिंग या डिसेंडिंग में कर सकते हैं। ओके, हमें देखना है कि अगर हमारे डिनोमिनेटर सेम है तो हम सीधे देखेंगे न्यूमरेटर कौन सा सबसे छोटा है। ओके।